शोर थम गया, दूसरे चरण में विहार की 5 सीट पर वोटिंग होनी है विहार में 2 सीटों के ले प्रचार का शोर थम गया दूसरे दौर में 26 अप्रेल को भागलपुर, बांका, किशन गंज, कटियार और पुर्णिया में बोट डाले जाएंगे 2019 में किशन गंज सीट कॉंग्रेस जीती थी, बाकी 4 सीट जेट्यू के खाते में आई थी 2019 में जेट्यू और बीचेपी का घड़ बंधन था और 5 सीट पर जेट्यू का उमिदवार चुनावी मैदान ने था इस बार भी 5 सीट पर जेट्यू के उमिदवार है पीम मोथी ने पुनिया में जेट्यू उमिदवार के लिए प्रचार किया तों मित्य शाह ने कटे हार में राजनात सिंग भागलपुर में प्रचार किया तो नितिश कुमार सभी 5 सीटों पर चुनाव प्रचार करने के लिए पहुचे पूनिया में पीम की रैली वे सीम के नहीं होने को लेकर विपक्षने सवाल उठाए थे इन पांचों सीट में सबकी नजर पूनिया पर है यहां त्रिकोनिय मुकाबला है जेडियू से संदोश कुश्वाहा हैट्रिक लगाने के लिए मैदान में है तो राज़त ने पहली बार जेडियू के विधायक रही बीमा भारती को चुनावी मैदान में आरजेडि के टिकट से उतारा है पपू यादो निर्दलिय मैदान में है टिकट के आज में पपू यादो ने अपनी पार्टी का कॉंग्रिस में विलाई किया था लेकिन सीट आरजेडि के खाते में चली गई और पपू यादो को निर्दलिय ही लड़ना पड़ा पपू यादो की वज़े से ये मुकाबला त्रिकूनिय बन गया है यहां मुसलिम वोटर्स सबसे ज्यादा है तीजस्वी यादो ने पांस दिन यहां प्रचार किया है रैली और रोड शो के जर्ये वोट मांगा है किशन गंज सीट पर भी मुकाबला त्रिकूनिय ही है कॉंग्रिस के जावेद और चेटियू के मुजाहिद आलम के पीच MIM के अफ्तरूल इमान चुनावी मैदान में है पिछली बार भी त्रिकूडिय मुकाबले में जावेद जीत कहे थे मलिकार जुन खड के ओवैसी और नितिश कुमार ने यहां चुनाव प्रचार किया है कटिहार में कॉंग्रिस के तारिक अन्वर और चेटियू के दुलाल चंद गुस्वामी के पीच चुनावी मुकाबला है दोनों पुराने प्रतित्वंदी है भागल पुर्वे कॉंग्रिस के अजीत शर्मा इस बार जेटियू के अजय मंडल को चुनावती दे रही है अजीत शर्मा घुमिहार जाती से आते हैं अभिनीत्री नेहा शर्मा के पिता है राहूल गांधी ने यहां रैली भी की थी बांका इस बार चुनाव में ज्यादा चर्चे में नहीं आया यहां दो पुराने प्रतित्वंदी एक दूसरे के आमने सामने है जेडियू से मौझूदा सांसत गिरिधारी यादो तो आरजेडी से जैप्रकाश नारायन ग्यादो एक दूसरे के सामने ताल ठोक रहे हैं बिहार में ऐसी कुछी सीट है जहां दोनों तरफ से एक ही चाती के उमिदवार हो उनमें बांका भी एक है जुम्य के दिन शैतान की काम्याबी नहीं होगी अपने विवादत बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाले AIMIM के अध्यक्ष अस्दुदीन ओवेसी ने दूसरे फेज की वोटिंग के पहले देश की सियासत में शैतान के इंट्री करा दी है किशन गंज में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए ओवेसी ने कहा कि 26 अप्रेल को आपको एक तारीख बनाना है उस दिन जुमा का दिन है मुबारक दिन है और उस दिन शैतानी ताकत को काम्याबी नहीं मिलेगी नहीं शैतान को काम्याबी मिलेगी इसलिए नमाद पढ़ने से पहले और बाद दोनों समे वोट ढालिए 26 अप्रिश तारीख को जुमे का दिन है मुबारक दिन है जुमे के दिन शैतान की काम्याबी नहीं होगी ना शैतानी ताकतों की काम्याबी होगी इंशालला हो ताला अस्दुदीन ओवेसी के बयान पर बेगु सराय से बीजेपी के उमीदवार गिरीराज सिंग ने पलटवार किया है गिरीराज सिंग ने कहा कि शुक्रवार का दिन संतोशी मा का है मा का मुह देख कर जाएंगे तो सारे शैतान भाग जाएंगे जो भी वो सैतान छोड़ेंगे, सारे सैतान को डबे में बंद करके अउस दिन हम लोगों के सुक्रवार को संतोशी माता होती है संतोशी माता का मुह देख के जाएगा सारे सैतान ना सोजाएंगे अस्दुदीन ओवेसी अक्सर बयान देते हैं जिस पर विवाद होता रहता है एक बार फिर ओवेसी ने विवादित बयान देकर चुनावी महौल को गर्मा दिया है सवाल ये कि क्या वोटों के धुरुविकरन के लिए नेताओं का इस तरह का बयान ठीक है निउस एटेन के लिए किशन गंज से आशी सिना और बेगु सराय से संतोष की रिपोर्ट और यार उकर एक छोटे से ब्रेक हे लिए जल लोटते हैं वापस